हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग भाई? Welcome to Q-TECH. So I hope सब बढ़िया होंगे, जबरदस्त होंगे, अपने घर स्वस्थ होंगे। तो फाइनली आपका बोर्ड जो है ये आपका आ चुका है, आपकी क्लासेस जो है वो बहुत ही स्मूथली चलेंगी। अब काफ़ी दिन से डिमांड आ रही थी स्टूडेंट्स की कि सर बोर्ड बोर्ड बोर्ड, तो मैंने कहा नहीं जरूरी है आप लोग के लिए भी। जो माहौल बोर्ड में बनता है वो आपका माहौल जो टैब है उसमें बनता नहीं है, लेकिन हाँ एक हद तक अगर देखा जाए तो उन, उसका बहुत साथ बढ़िया रहा मेरे लिए। तो आइए शुरुआत करते हैं अपने क्लास की। बाकी जो भी कंटेंट डायरेक्ट पढ़ने आए हैं बेसिक इलेक्ट्रिकल का, वो दस पाँच मिनट की वीडियो आगे बढ़ा लेंगे, क्योंकि मैं थोड़ा स्टार्टिंग में आपसे बात करूंगा। बात करना जरूरी इसलिए है कि भाई पहली क्लास आपकी है और इससे पहले मैंने क्लास ली थी ओरिएंटेशन क्लास, तो वो आप देख लीजिएगा, वहां पे आपको मैंने सब बता रखा है कि सिलेबस कैसे खत्म होगा, कौन से टॉपिक कैसे, क्या, ईच एंड एवरीथिंग सब मैंने बता रखा है। तो यहाँ पे हम आपको कुछ बातें बताएंगे। पहला आपका क्लास की टाइमिंग क्या रहेगी वो, दूसरा आपका जो रहेगा कि भाई जो बेसिक इलेक्ट्रिकल आपका टॉपिक है इसको हम कितना डीप पढ़ेंगे, ये तो हम आगे भी बात करने वाले हैं। फिर आपका जो एएलपी और JE दोनों की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हमने एक अलग से प्लान किया हुआ है, लास्ट में वो रुक के जाएंगे। मैंने आपके लिए बता रखा है कि भाई कैसे आप इस दोनों को एक्सेस कर सकते हैं, जो भी रहेंगी बातें, ठीक है। फिलहाल ये आप क्लास यूट्यूब पे भी देख रहे होंगे, क्योंकि मैंने आपसे वादा किया था कि जब भी आपका बैच स्टार्ट होगा तो उसका जो वीडियोस होंगे आपके डेमो के लिए आपको बताया जाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको एक डाउट रहता है कि सर पता नहीं कैसा पढ़ाते हैं। जो मुझे जानते हैं वो जानते हैं, वाईफाई स्टडीज से अकेडमी से आप मुझे जानते ही जानते हैं, जो मुझे नहीं जानते हैं तो वो मुझे जान जाएंगे। और उम्मीद करता हूं कि आपको जो ये जर्नी है, आपकी जो यात्रा है एएलपी की, मैं इसमें आपकी कुछ मदद कर सकूं। एक और बात कि जब भी आप कोर्स लेते हैं तो कोर्स लेने का मतलब ये नहीं कि आपका सिलेक्शन पक्का है। आप कहेंगे सर ऐसा थोड़ी होता है। एक्चुअली मैंने ये इसलिए बोला कि आप कोर्स अगर ले लेंगे और आप नहीं पढ़ेंगे तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो इंपॉर्टेंट ये भी है कि आपको प्रॉपरली नोट्स बनाने हैं, प्रॉपरली क्लास लेनी है, जिससे कि आप आराम से चीजों को कर पाएं। उससे पहले थोड़ा मैं देख लूं कि भाई प्रॉपर वॉइस है कि नहीं है, ऐसा ना हो कि वॉइस ही ना आ रहा हो और हम यहाँ पे चालू हैं अपना कार्यक्रम। जस्ट वेट फॉर अ सेकेंड, हाँ बस एक मिनट जाइएगा। अरे वाह, बहुत बढ़िया, चलिए बढ़िया है, परफेक्ट है, नंबर एक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब बात करते हैं कि भाई हो सकता है कि आपको थोड़ा सा दिक्कत हो रही होगी, हो सकता है कि विजिबिलिटी में मतलब कि थोड़ा सा आपको क्वालिटी वो लग रही होगी, क्योंकि ये जो क्लास आपकी है ये ऐप पे आने वाली है, ऐप पे क्लास चल रही है आपकी ये, तो ऐप का जो सेटिंग होता है थोड़ा अलग होता है, यूट्यूब का सेटिंग थोड़ा अलग होता है, तो उससे आप परेशान मत होइएगा। बाकी कोई भी दिक्कत, कोई भी समस्या आती है, I am here, don't fear. क्योंकि कोर्स लेने के बाद जो दिक्कतें आती हैं आप लोग के सामने कि किससे हम बात करें, कुछ डाउट आ गया तो किससे हम पूछें, फिर कोई बीच में बंदा होगा जो बताएगा कि हाँ सर जब खाली होंगे तो आपसे बात करेंगे, फिर आपसे बात होती नहीं है। तो यहाँ पे ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। कोई भी दिक्कत आपको आती है, आपने क्लास ली, क्लास मिस हो गई, आपने रिकॉर्डेड क्लास देखी, आपको समझ में नहीं आया, आप उसका लीजिए स्क्रीनशॉट। अगर नहीं हो पा रहा है तो आप सीधे मुझे बताइए सर पेज नंबर ये है, ये आपका सब्जेक्ट है, इसमें मुझे प्रॉब्लम आ रही है, मैं आपको फोन के थ्रू या मैं आपको जूम कॉल के थ्रू या जैसे भी रहेगा मैं आपको पूरा गाइडेंस करूंगा, उसके लिए आप निश्चिंत रहिए।
इसलिए मैं इतना कॉन्फिडेंट रहता हूं कि मुझे पता है ना कि भाई मेरा क्या पोटेंशियल है आपके लिए, क्योंकि आपका जो जर्नी है, यात्रा जो है, बहुत लंबी यात्रा है, तो इसको ध्यान रखिए आप लोग। एक बात और याद रखिएगा कि जिसका टेक्निकल बहुत अच्छा है वो नॉन टेक को अच्छे से करे, जिसका नॉन टेक बहुत अच्छा है और आपका टेक्निकल बहुत खराब है तो टेक्निकल को भी आप साथ में डेली पढ़ते रहिए। कोई टेक्निकल एक दिन में नहीं होगा, क्योंकि सीबीटी जैसे ही आपका वन होगा टू में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, और सिलेबस आपका इतना भी नहीं है कि हाँ आप एक महीने में कर लेंगे, कर तो लेंगे, लेकिन एग्जाम में क्या होगा ना कि आपको याद नहीं आएगा कि इसका आंसर एग्जैक्टली क्या है। आपको ये तो याद आएगा कि सर Ratnesh Sir ने पढ़ाया है, मैंने पढ़ा हुआ है, और आंसर नहीं कर पाओगे आप, दिक्कत इस बात की रहेगी। चलिए एनीवे जो भी है बातें आपकी होती रहेंगी। आपका पहला लेक्चर है, तो शुरुआत करते हैं अपने क्लास की। अब यहाँ पे एक डाउट ये भी आता है स्टूडेंट्स का कि सर जो क्लास चलने वाली है मैंने बहुत दिन से पढ़ाई नहीं की है। आप निश्चिंत रहो, अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स का ई भी नहीं आता है, ये मेरी गारंटी है, मैं आपको उसी लेवल से पढ़ाऊंगा। कारण ये है, मेरे हिसाब से आप लोग मेरे लिए एकदम नए हो, भले ही कोई बहुत ज्यादा एक्सपर्ट है, कोई बहुत ज्यादा वीक है, मेरे लिए सब बराबर है, तो मैं अपने हिसाब से आपको बेसिक से एकदम एडवांस लेके चलूंगा, उसके लिए आप एकदम निश्चिंत रहिए, ठीक है। तभी तो आपने कोर्स ज्वाइन किया है, क्यों ज्वाइन करेंगे आप? तो फटाफट शुरुआत करते हैं अपने क्लास की। आपसे बातें हो गई हैं ठीक ठाक, बाकी जो भी डाउट्स रहेंगे लास्ट में बात कर लेंगे। हाँ, और एक बात और, ये आपका पहला क्लास है इसलिए थोड़ी बातें मैं आपसे कर ली, बाकी नेक्स्ट क्लास से क्या होगा कि पहले आपका कंटेंट होगा, फिर लास्ट में जब कंटेंट पूरा कंप्लीट हो जाएगा, फिर जो आपके डाउट्स रहेंगे, जो क्वेरीज रहेंगी, आप आराम से रुक के पूछ के जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है, ठीक है। ऑल सेट, सब बढ़िया, चलिए ग्रेट, बहुत बढ़िया। शुरुआत करते हैं अपने क्लास की। तो बेसिक इलेक्ट्रिकल, ये टॉपिक आपका जो है, मैंने जब प्रीवियस ईयर एनालिसिस किया जो आपका 18 में हुआ था, उसमें क्या देखा मैंने कि आपका जो बेसिक इलेक्ट्रिकल जो आपका है उसका जो वेटेज रहा है, आपका वेटेज लमसम रहा है इसमें आपका कितना 19 आपका और 17 मार्क्स आपका। एक बात और जहन में रखिएगा, याद रखिएगा कि ये टारगेट एएलपी बैच है, यहां पे मैं बिल्कुल भी आपको बहुत हाई लेवल नहीं पढ़ाने वाला हूं, इस चीज को दिमाग में रखिएगा। ऐसा ना हो कि आप सोचे कि सर बहुत अच्छे से पढ़ाएंगे, बहुत लेवल ले जाएंगे आगे, तो उसके लिए RRB JE आपका रखा हुआ है, अदर जो है आपके उनके लिए। एएलपी में बस जितना जरूरत है उतना, क्योंकि अगर आप 75 में 30 लाएंगे और कोई 75 में 70 लाने वाला है तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। बस ये फर्क पड़ेगा कि हाँ भाई आपको टेक्निकल आता है, दैट्स इट, बाकी कोई मतलब नहीं है इसका। आपको 27 नंबर लाने हैं सिर्फ क्वालिफाई होने के लिए, और यही मेरा आपसे प्रॉमिस है कि मैं आपको क्वालिफाई करा दूंगा, ठीक है। और किस पे हमारा फोकस रहेगा, आपका 19 मार्क्स ये हो गया, 18 मार्क्स ये हो गया, 17 मार्क्स ये हो गया। तो पहले ये तीन टॉपिक मैं खत्म करूंगा, पहले ये तीन टॉपिक खत्म हो जाएंगे आपके आराम से, मान चलिए कि मई तक मैं खत्म कर दूंगा बहुत अच्छे से, उससे पहले ही खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं है, लेकिन तब आप एकदम प्रिपेयर रहेंगे, जब भी आप कोई मॉक टेस्ट देंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो ये तीन टॉपिक हैं, याद रखिए, क्वालिफाइंग नेचर का है, गलती से भी गलत जगह से इंफॉर्मेशन मत लीजिएगा। कोई बोल रहा है कि सर बहुत हाई नंबर इसमें आना चाहिए ताकि आपका मेरिट बन जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। चलिए, तो ये आपका कहानी हो गया, तो यानी कि हमारा ये सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है।
चलिए, ये तो बात हो गई इसकी आपकी। याद रखिए क्वालिफाइंग है, गलती से भी आप बहुत ज्यादा इसमें डीप नहीं, जो पार्ट है आपका है उसमें आपको फोकस करना है, ठीक है। चलिए भाई, तो आगे बात करते हैं कि आपका जो टॉपिक्स इसमें क्या होने वाले हैं। आइए बात करते हैं टॉपिक आपके जो रहेंगे यहाँ पर। यहाँ पे आपका जो टॉपिक है ये आपका बेसिकली अभी जस्ट मैं थोड़ा ट्रायल ले रहा था यहाँ का, तो इसलिए ये चीजें लिखी हुई हैं, ठीक है। चलिए, बाकी आपको मैं और आपको पता ही होगा मैम संध्या मैम भी आपको पढ़ाएंगी इस बार, आपकी इस जर्नी में वो भी सहायता करेंगी। तो इसको बात करते हैं। तो यहाँ पे जो आपका बेसिक इलेक्ट्रिसिटी का जो सिलेबस आपका है उसमें आपका पहले आप चार्ज पढ़ेंगे, फिर आप करंट पढ़ेंगे, फिर आप वोल्टेज पढ़ेंगे, फिर आप पावर पढ़ेंगे, फिर आप पढ़ेंगे एनर्जी। अब चार्ज जो होता है इसका मतलब क्या होता है आपका? आवेश होता है। क्या होता है भैया आपका? आवेश होता है, ठीक है। हिंदी मतलब, मतलब, मतलब हिंदी, ये नहीं कह रहा हूं कि चार्ज मतलब ये होता है। इसका आपका धारा होता है, ठीक है, इसका आपका विभव होता है, एंड इसका आपका जो होता है ये शक्ति होता है, और अगर बात की जाए एनर्जी तो ये आपका होता है ऊर्जा। तो शुरुआत आपकी यहां से होगी पहले, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, आपका जो रहेगा नेक्स्ट पार्ट आपका रहेगा वो रहेगा प्रतिरोध, जिसको बोलते हैं रेजिस्टेंस। क्यों पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे, किस लिए पढ़ रहे हैं, सब हम बात करेंगे यहाँ पर। प्रतिरोध आपका, ठीक है। उसके बाद हम क्या पढ़ेंगे भाई आपका, आपका पढ़ेंगे कि resistance in series, resistance in parallel, यानी कि आपका सीरीज में आपका प्रतिरोध और आपका समांतर में, सीरीज में एंड आपका पैरेलल में, श्रेणी क्रम में, समांतर क्रम में, ठीक है। बाकी ये सब आप जानते हैं, आप पढ़ते हैं बहुत अच्छे से हैं, ऐसा नहीं कि आपको नहीं पता इसके बारे में, ठीक है। फिर आपका आएगा ओम्स लॉ, भाई ओम्स आपका लॉ पढ़ेंगे हम लोग इसके बाद। देन उसके बाद आपका आएगा क्या, केवीएल आपका आएगा, फिर आपका केसीएल आएगा, ठीक है। उसके बाद आपका आएगा वोल्टेज डिवीजन, करंट डिवीजन आपका आएगा। वोल्टेज डिवीजन क्या होता है, करंट डिवीजन क्या होता है, ये सभी तरीके होते हैं आपके सर्किट को सॉल्व करने के, ठीक है। ये सब क्या होता है आपके तरीके होते हैं सर्किट को सॉल्व करने के। आगे हम चर्चा करें तो आपका क्या आता है नेक्स्ट आपका इसमें आपका आ जाता है, फिर अगर आप बोले तो नोडल होता है और आपका मेश होता है। नोडल, फिर आपका होता है मेश एनालिसिस, नोडल और आपका मेश एनालिसिस होता है, ठीक है। अब ये मैंने हिंदी में लिखना है तो ओम्स लॉ मैं इसको लिख दूं हिंदी में ओम्स लॉ ऐसे, तो वो तो कोई उसका सेंस बनेगा नहीं। आप खुद जानते हैं कि इससे हमारा समय ही बर्बाद होगा, क्योंकि आप जानते हैं ओम का नियम, ठीक है। ये केवीएल केसीएल आपका वैसे ही है, वोल्टेज को विभव लिख देंगे आप, करंट को धारा लिख देंगे आप, तो याद रखिएगा वोल्टेज मतलब विभव, करंट मतलब धारा। एक बार आपने देख लिया, बात खत्म हो गई। आगे हम बात करते हैं तो आपका नोडल एनालिसिस आपका होता है और आपका मेश एनालिसिस होता है। आगे हम चर्चा करेंगे तो क्या आएगा आपका, आपका आएगा इंडक्टर।
इसको बोलते हैं प्रेरक। क्या बोलते हैं भैया इसको हम लोग? प्रेरक बोल देते हैं। फिर आपका आएगा कैपेसिटर, इसके बाद क्या आएगा दोस्तों आपका? कैपेसिटर आपका आ जाएगा, जिसको बोलते हैं संधारित्र। फिर क्या आएगा दोस्तों आपका? फिर आपका आ जाएगा एसी आ जाएगा आपका, जिसको बोलते हैं अल्टरनेटिंग करंट, प्रत्यावर्ती धारा बोल देते हैं आप, ठीक है। क्या बोल देते हैं आप? प्रत्यावर्ती धारा बोल देते हैं आप। अच्छा, इसके आते ही क्या होगा भाई आपका नेक्स्ट, फिर आपका आ जाएगा इसमें, फिर आपका आर आएगा, फिर एल आएगा, फिर सी आएगा, फिर इसमें आपका आर एल होगा, फिर आपका आर सी हो जाएगा, फिर आपका आर एल सी आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपका ये सिलेबस रहेगा, जिसमें आपका जो बेसिक इलेक्ट्रिकल में जो आपका इलेक्ट्रिकल पोर्शन है, यानी कि जैसे आप बोलते हैं कि वैद्युत जो पोर्शन आपका है वो खत्म हो जाएगा। इसमें फिर आपका नेक्स्ट आएगा, ऐसा नहीं कि ये तो खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट इसमें आपका आएगा मैग्नेटिक, नेक्स्ट जो आपका आएगा वो आएगा मैग्नेट, जिसको बोलते हैं चुंबक। क्या आएगा आपका? मैग्नेट आएगा, जिसको बोलते हैं चुंबक। अभी पूरा मैं आपको सिलेबस ओवरव्यू दूंगा, डोंट वरी, एकदम अच्छे से। फिर इसके बाद क्या हुआ, मैग्नेट में आते ही आपके दो टाइप के होते हैं, एक होता है आपका टेम्परेरी होता है, फिर आपका एक होता है परमानेंट। तो इनकी हम प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे भाई, टेम्परेरी और परमानेंट की। अच्छा, टेम्परेरी जो होता है इसमें आपका, यानी कि हम क्या करते हैं कि इसमें करंट को फ्लो करा के हम मैग्नेट बनाते हैं, धारा का जो प्रवाह होता है उसको प्रवाहित करके हम लोग क्या करते हैं, चुंबक बनाते हैं। तो इसको बोलते हैं आपका टेम्परेरी मैग्नेट, ठीक है। अब इसमें आपके बहुत सारे लॉ आते हैं, आपका लेंज लॉ होता है, ठीक है, फिर आपका फैराडे लॉ होता है, क्या आता है आपका फैराडेज लॉ। अब इसको मैं हिंदी में लिख दूं, चलिए मैं लिख देता हूं भाई, लेंज आपके हो गए, फिर आपके साहब क्या हो गए, फैराडे साहब हो गए, इनको आप पढ़ोगे। क्यों पढ़ेंगे? क्योंकि आपका एक टॉपिक में एक क्वेश्चन आपका आया था, ट्रांसफार्मर से क्वेश्चन आ गया था आपका एक, पिछले साल आपका जो था, जो पिछली बार आपका था, जब भी मैं पिछले साल बोलूंगा इसका मतलब कि अठारह बात हो रही है, ठीक है, क्योंकि पांच वर्ष पंचवर्षीय योजना होती है, तो इसलिए याद है। इसको बोलते हैं परिणाम मित्र, क्या बोलते हैं, परिणाम मित्र बोलते हैं हिंदी में इसको। इससे क्वेश्चन आया हुआ था, अगर मुझे ये पढ़ाना होगा तो मुझे आपको ये बताना पड़ेगा, नहीं तो फिर ये आपको समझ में आएगा नहीं। और मैं नहीं चाहता कि आपकी ऐसे ही हल्के फुल्के पढ़िए, जो भी पढ़िए एकदम सॉलिड तरीके से पढ़िए, आपको कोई तकलीफ कोई समस्या ना आने पाए, ठीक है। चलिए, कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं है यहाँ तक भाई, बताओ, यहाँ तो कोई तकलीफ तो नहीं है? ग्रेट, बहुत बढ़िया। तो ये पूरी कहानी रहेगी, आगे भी और बातें जो रहेंगी, कई लोग सोच रहे होंगे सर थ्योरम तो आपने बताई नहीं, थ्योरम आपके इस लेवल वाले एग्जाम में आपको नहीं मिलती है तो उसको मैं नहीं पढ़ाऊंगा। पढ़ाऊंगा कब? जैसे कि आपका जब हो जाएगा, आपकी जरूरत पड़ेगी तो आपको पढ़ा दिया जाएगा। यानी कि पहले हम करेंगे एएलपी को टारगेट, फिर उसके बाद अगर नीड पड़ेगी कि हाँ सर थोड़ा पढ़ा दीजिए तो मैं बता दूंगा, बाकी कोई जरूरत है नहीं उसकी। मैं फिर से बोल रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ ये आपका एएलपी फोकस्ड बैच है, टारगेट एएलपी आपका है, ठीक है। तो आइए वापस आते हैं अपने सिलेबस में और बात करते हैं कि भाई जो सिलेबस आपका बना हुआ है, इस जो पाठ्यक्रम में आपका जो है कहानी कहां से स्टार्ट होगी, चार्ज यानी कि आवेश। अब आवेश क्या होता है, आवेश आप सभी जानते हैं कि भाई आवेश जो होता है, चार्ज जो होता है वो कैसा होता है, एक पॉजिटिव होता है, एक नेगेटिव होता है, एक धनात्मक होता है, एक ऋणात्मक होता है।
तो हमने इसकी बात की क्यों? मैंने आपसे पहले भी कहा है और फिर से कहता हूं, पहले भी कहा है मतलब जो मुझसे पहले जुड़े हैं उनसे आप पूछिएगा, जो मेरे पहली बार जुड़ रहे हैं तो आपके लिए पहली बार है कि भाई देखिए सिंपल सी बात है कि यहां पर जो हम चर्चा करने वाले हैं क्या, क्यों और कैसे, कि भाई चार्ज क्या है, चार्ज क्यों है और चार्ज कैसे है। ये तीन बातें अगर आपने ध्यान में रख ली, यानी कि याद रखिएगा टेक्निकल चीजों को पढ़ने के लिए, साइंस को पढ़ने के लिए आपको ये तीन बातें याद होनी चाहिए, क्या, क्यों और कैसे। बात समझ नहीं? तो क्या, क्यों और कैसे अगर आप समझ गए तो फिर कोई आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। जैसे कि चार्ज क्या है तो आप बोलेंगे भाई कि आपका ये क्या है, ये एक अदिश राशि है जो हमारे सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल में काम आती है। नहीं समझ में आया? कोई बात नहीं, वही मैं आपको समझाता हूं अच्छे से, डोंट वरी। ये दो प्रकार के होते हैं, धनात्मक होता है, ऋणात्मक होता है, पॉजिटिव होता है, नेगेटिव होता है। और इसका यूज क्या है, इसका प्रयोग क्या है, आप समझेंगे अभी बहुत अच्छे से, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसी बात से कि भाई charge, current, voltage, power, energy, ये सब का काम क्या है, क्यों हम पढ़ते हैं इसको, क्या जरूरत पड़ी इसकी। पहली बात तो ये कि भाई हम पढ़ते क्यों हैं, एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए, पहला तो मोटो यही होता है। उसको साइड में रखते हैं, वो पहला मोटो हमेशा आपके दिमाग में रहेगा। दूसरा मोटो क्या है, ताकि हम चीजों को अच्छे से समझ पाए कि भाई जब भी आपको आगे मिले ये चीज तो आपको कोई दिक्कत ना आए, तकलीफ ना आए। तो शुरुआत करें भाई, तो चलिए शुरू करते हैं। आपका ये तीन जो टर्म आपके दिए हुए हैं, चार्ज, करंट एंड आपका वोल्टेज, ये कैसे आपकी लाइफ में आ गए हैं और कैसे इन्होंने आपको दिक्कतें दी हैं। चलो पहले आपका आता है चार्ज, जिसको बोलते हैं क्यू से आप दिखाते हैं। फिर आपका जो है वो करंट है, जिसको आप दिखाते हैं आई से, ठीक है। चार्ज आपका हो गया क्यू और करंट आपका हो गया आई एंड आपका हो गया वी। पहले हम इन तीन बातों को समझ लेते हैं, फिर आगे हम बढ़ेंगे। चलिए, आपने पढ़ा होगा कि भाई चार्ज जो होता है वो क्या होता है आपका, एक स्मॉलेस्ट क्वांटिटी होती है किसी भी मैटर में, ठीक है। इसके पीछे एक हिस्ट्री है। बेंजामिन फ्रैंकलिन साहब, आपने नाम सुना होगा, साइंटिस्ट थे जिन्होंने इस चार्ज की खोज की थी। उन्होंने उस टाइम बोल दिया कि दो प्रकार के चार्ज होते हैं, दो प्रकार के आवेश होते हैं, टू टाइप्स ऑफ चार्जेस होते हैं। एक आपका होता है पॉजिटिव, होता है आपका नेगेटिव। पॉजिटिव क्या होता है, नेगेटिव क्या होता है, वो अलग बात है, ठीक है। तो चार्ज मेनली क्या बोलेंगे आप कि भाई चार्ज होता क्या है, आपका एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल है। अब कहानी ये है कि चार्ज जब मूव करता है तो करंट बनता है, धारा बनती है। क्योंकि आप जानते हैं कि आई जो होता है, I इक्वल टू होता है Q अपॉन में T। क्या होता है दोस्त आपका, I इक्वल टू होता है Q अपॉन में T। यहां से आप इसकी डेफिनेशन बना लेंगे, परिभाषा बना लेंगे। आपकी एग्जाम में परिभाषाएं नहीं आती हैं। Flow of charge is called current, rate of flow of charge is called current, rate of flow of free electron is called current. यानी कि आवेश के प्रवाह की दर को धारा कहते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन के प्रवाह की दर को धारा कहते हैं। जब भी ये वर्ड रेट आएगा, चाहे आप यहां पढ़ रहे हो चाहे आप कहीं पढ़ रहे हो, रेट वर्ड आते ही, दर वर्ड आते ही, भाई रेट जो ये वर्ड है, आपका जो दर है या आपका जो रेट है, ये जैसे ही आपका शब्द आएगा तो बाय डिफॉल्ट, मैं फिर से बात कर रहा हूं, साइंस की भाषा में ये हमेशा अपॉन में टी होता है, हमेशा। आप देख लेना, एक्सेलरेशन क्या होता है, त्वरण, we upon T होता है। क्या बोलते हैं भाई, Rate of velocity it's called acceleration, rate of velocity आपका जो होता है उसको एक्सेलरेशन बोलते हैं। कारण क्या है, हमारे हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, पैसा, लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है आपका टाइम, जो हमको नहीं पता चलता। मैं आपसे अगर कहूं कि आपको एक माइक्रो सेकेंड खरीदना हो, चलो मैं आपको थोड़ा बताता हूं, यहां पर आते हैं वापस, यहां फिर आएंगे, ठीक है, डोंट वरी। क्यों हमने बात मुद्दा उठाया, क्योंकि यहां पे बोला गया है rate of charge, flow of charge, यानी rate of flow of charge, आवेश के प्रवाह की दर को धारा कहते हैं। तो ये दर जो बोला आपने टी, इसका मतलब क्या है मैं आपको ये समझा रहा हूं, ठीक है, टॉपिक से भटकना नहीं है, याद रखिएगा। सो क्या देखा आपने कि भाई मैं आपसे बोलूं कि मान लो आपका वन मिली सेकेंड है, तो ये सेकंड में क्या आएगा, टेन की पावर माइनस थ्री सेकेंड आपका आ जाएगा। फिर आपका क्या है, वन माइक्रो सेकेंड है दोस्त, वन माइक्रो सेकेंड क्या होता है आपका, आपका होता है टेन की पावर माइनस में सिक्स सेकेंड हो जाता है। फिर मिली माइक्रो, फिर आपका नैनो आता है, वन नैनो सेकेंड क्या होता है भाई आपका, आपका होता है टेन की पावर माइनस नाइन हो जाता है सेकेंड आपका। फिर क्या बोला आपने, one pico second, one pico second क्या होगा दोस्त आपका, ये हो जाएगा टेन की पावर माइनस में ट्वेल्व सेकेंड आपका हो जाएगा। ये सारी बातें मैंने क्यों बताया आपको, एक तो ये एग्जाम में आता है, ये इंपॉर्टेंट है, मैं जो बोलूं वो आप ध्यान से रखना, हर एक चीज आपको यहाँ पीडीएफ में हो सकता है ना मिले, तो मैं जब बात बोलूं तो बहुत ध्यान से, बहुत आराम से मुझे सुनना है, और जो लगे कि हाँ ये इंपॉर्टेंट उसको आप लिख लेना, नहीं तो आप पछताओगे, याद रखना आप इस चीज को, ठीक है। तो क्या देखा आपने कि भाई जो आपका वन मिली सेकेंड है, माइक्रो सेकेंड है, नैनो सेकेंड है, पीको सेकेंड है, कुछ ऐसा आपका सिस्टम है। यानी कि मैं अगर बोलूं कि वन मिली सेकेंड क्या है, तो वन बाई थाउजेंड आप करेंगे तो आपको वन मिली मिलेगा। पीको के बाद आगे भी आता है, फेमटो होता है, बहुत सारे होते हैं। आप कितना भी रुपए दे दो, पूरे वर्ल्ड की संपत्ति दे दो, आप पीको सेकेंड नहीं खरीद सकते। ये है समय की महत्व, चाहे कोई भी हो, इंपॉर्टेंस ऑफ टाइम ये है। आप समझिए इस बात को, क्योंकि आपके लिए समझना बहुत जरूरी है। समय निकल गया हाथ से तो सब रह जाएगा ऐसे ही। तो वही कहानी यहाँ पे है, साइंस समय को समझता है, टाइम को समझता है वो कि टाइम कितना इंपॉर्टेंट है। दैट्स वाई जब भी आपका दर आता है, रेट आता है, तो वहां पे क्या आता है, सॉरी समय आता है। तो यहां पे बात करें दोस्त, तो इसको आप यहाँ पे साइड में कर लीजिएगा, आगे आते हैं यहाँ पर। तो कहानी ये हुई कि भाई आपका जो करंट है वो rate of flow of charge होता है। मुद्दा ये आता है कि भाई चार्ज क्यों फ्लो करेगा, आवेश प्रवाहित क्यों होगा? तो उसके लिए कौन आया भाई, वोल्टेज। और आपने पढ़ा होगा इसका जो आपका फॉर्मूला होता है V इक्वल टू क्या होता है दोस्त आपका, W अपॉन में Q होता है। याद रखिएगा ये डेफिनेशंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, परिभाषाएं बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, आपके एग्जाम में पूछ लेगा। वोल्टेज का यूनिट वोल्ट होता है, आप ये कभी नहीं भूलेंगे जीवन में। करंट का यूनिट एम्पियर होता है, कभी नहीं भूलेंगे आप। मतलब धारा की यूनिट क्या होती है, एम्पियर, कभी नहीं भूलेंगे आप। वोल्टेज का यूनिट होता है, मात्रक होता है आपका विभव का मात्रक होता है वोल्टेज, वोल्ट होता है, वो कभी नहीं बोलेंगे आप। लेकिन आपसे एग्जाम में ये नहीं पूछेंगे, आपसे एग्जाम में क्या पूछेंगे कि जूल पर कुलाम, जूल प्रति कुलाम किसका मात्रक है, किसका यूनिट है, आप वहां फंस जाएंगे। तो इसलिए जो इसका मतलब है एग्जैक्टली वो सर्किट में, वो परिपथ में क्या करता है, आपको ये समझना है कि भाई वोल्टेज का काम क्या है, चार्ज का काम क्या है, करंट का काम क्या है, आपको ये समझना है। अगर आपने ये नहीं समझा तो पूरी कहानी मामला बिगड़ जाएगा, समझे? तो आज समझाते हैं आपको। वोल्टेज जो होता है वो चार्ज पे वर्क करता है दोस्त। यहां पे आप देख पा रहे होंगे कि W अपॉन में क्या है, Q है, W अपॉन में Q, यानी कि जो आपका वोल्टेज होगा वो क्या करेगा, आपके चार्ज पर वर्क करेगा। जब चार्ज पे वर्क होगा तो क्या वो बर्तन साफ करेगा क्या? ऐसा बिल्कुल नहीं है। जब चार्ज पे वर्क होगा तो वो बर्तन साफ नहीं करेगा, वो फ्लो करेगा। क्या करेगा दोस्त आपका? फ्लो करेगा, प्रवाहित होगा। और जैसे ही वो प्रवाहित होगा आपका करंट मिल जाएगा, जैसे ही वे प्रवाहित होगा आपका करंट मिल जाएगा, ठीक है। तो क्या देखा आपने कैसे ये एक दूसरे जुड़े हैं। वोल्टेज बढ़ाएंगे तो आपका चार्ज बढ़ेगा, चार्ज बढ़ेगा नहीं, चार्ज उतना ही रहेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ये आप पढ़ेंगे जब आपको मैं पढ़ाऊंगा रेजिस्टेंस इन सीरीज, प्रतिरोध समांतर क्रम में, और वहां हम पढ़ते हैं कि करंट सेम होता है, और वहां पे करंट सेम होता है क्यों होता है उसका रीजन समझेंगे हम लोग, ठीक है। तो वहां पे ये बात आएगी। आइए वापस आते हैं। तो क्या देखा आपने, वोल्टेज का काम क्या है, चार्ज पे वर्क करना, आवेश पे वर्क करना, जिससे कि क्या हो, आपका चार्ज मूव करेगा, और चार्ज मूव करेगा तो करंट बनेगा। इन तीनों का काम यही है। अगर ये तीनों में से एक भी गायब हो गए आपका धारा प्रवाहित नहीं होगा। मेरी बात समझ में आई आपको? तो आपको इस लेवल से पढ़ना है बस कि क्या काम है उनका। जब भी कोई चीज आप पढ़ेंगे आपको याद रखना है कि काम क्या है। 99% में आपको चीजें मिलती हैं, 1% इक्का दुक्का वो छोड़ दो आप, उसको रटना पड़ता है फिर आपको मजबूरी में, क्योंकि उसको समझने के लिए आपको फिर बहुत कुछ पढ़ना होता है, तो इतना टाइम तो है नहीं कि आप पढ़ेंगे। तो इसलिए याद रखिएगा कि आपको ऐसे समझना है कि चार्ज का काम क्या है, करंट का काम क्या है, वोल्टेज का काम क्या है, आवेश, विभव एंड आपका धारा। चलिए तो अब बात करते हैं नेक्स्ट आपका जो पॉइंट आपका है क्या है, पावर एनर्जी है। लेकिन उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और समझ लेते हैं। अच्छा, कई लोगों को लग रहा होगा ना कि सर ये तो दो मिनट का टॉपिक है, इतना टाइम क्यों लगाना। मैंने आपसे पहले बोला ना कि ये आपका डेमो क्लास है और मैं आपको ऐसे ही पढ़ाने वाला हूं, पूरी जो यात्रा है आपकी ऐसी होने वाली है। मैं मानता हूं बहुत बेसिक है ये, क्योंकि हम लोग आज से नहीं कब से पढ़ा रहे हैं और बहुत लोग इस चीज़ के एक्सपर्ट होंगे, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं एकदम नए नए आए हैं, तो इसलिए मैं हर एक चीज़ को प्रॉपरली समझूंगा, परखूंगा और आपको समझाऊंगा, ठीक है।
अब बात करते हैं कि जो चार्ज आपका है इससे क्वेश्चन किस प्रकार से बन सकते हैं, आइए समझते हैं। तो चार्ज का फॉर्मूला क्या होता है, Q इक्वल टू आपका हो जाएगा एन ई हो जाएगा और क्या होगा आपका I इंटू टी हो जाएगा। पहला तो ये बनता है आपका। दूसरा क्या बनेगा आपका, ये स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्या होता है आपका भाई, अदिश राशि बोलते हैं आप इसको, ठीक है, क्या बोलते हैं आप इसको, अदिश राशि बोल देते हैं। फिर क्या होगा यहाँ से आपका, ये आपका कुलाम होता है, कुलाम समझते हैं आप, यानी कि कुलाम, ठीक है, साइंटिस्ट के नाम पे आपका इनका मात्रक पड़ गया था, ठीक है। अच्छा, और क्या मात्रक होगा आपका यहाँ पर, आपका हो जाएगा एम्पियर सेकेंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका, एम्पियर सेकेंड। एक क्वेश्चन पूछा गया था एम ए एच, किसका, क्या पूछा गया था आपका, M A H. M A H किसका मात्रक है, किसकी यूनिट है एम ए एच? तो कई बच्चे इसमें कंफ्यूज हो गए थे। कारण यह है कि एम ए एच, आपने देखा ही है एम एच कहाँ यूज होता है बताओ भाई, आपकी मोबाइल बैटरी में, एग्जैक्टली आपका मोबाइल हो गया, जहां पे आप देखते हैं कि 5000 एम एच हो, 6000 एम एच हो, 7000 एम एच हो, कितना मजा आएगा। फिर आराम से चार्ज करेंगे, फिर दिन में बैठ के मूवी देखेंगे। और हमारा जो चार्जर हो वो कहाँ हो, हमारे बेड के बगल में ही हो, ताकि आराम से वायर लग सके और आराम से हमारा चार्ज होता रहे मोबाइल। तो ये आपका चार्ज की यूनिट है। कैसे बताओ भाई, देखो ध्यान से आप, यहाँ पे क्या देखा आपने, यहाँ पे आपने देखा कि भाई आपका एम जो होता है ये क्या आपका है, ये आपका है मिली, क्या आपका दोस्त, ये आपका मिली है। ए क्या आपका है, ये आपका होता है एम्पियर, और एच क्या होता है आपका, ये होता है आपका आवर, तो बोलते हैं मिली एम्पियर आवर। एम्पियर है क्या एक्चुअली, आपका आई है, आवर क्या आपका एक्चुअली आपका टी है, तो I into T, I into T किसका होता है, आपका चार्ज का यूनिट होता है। किसका होता है दोस्त, चार्ज की यूनिट होती है। तो यहां पे आप देखो ये लिखा है ना, तभी आप बोलते हो ना कि जब आपका मोबाइल डिस्चार्ज हो जाता है, क्या बोलते हैं आप इसको, डिस्चार्ज। आपका मोबाइल क्या होता है दोस्त आपका डिस्चार्ज। और ये आप बहुत अच्छे जानते हैं, डिस्चार्ज मतलब कि आवेश ना होना, चार्ज ना होना, ठीक है, समझ रहे हैं आप, आवेश ना होना। अब ये समझो आप कि डिस्चार्ज क्या करते हैं फिर आप, चार्जर से इसको आप चार्ज करते हैं, चार्जर यानी चार्ज देने वाला। तो जो ये नाम बनाए गए हैं ना, तो ये इसी सेंस में बनाए गए हैं, चार्जर, डिस्चार्ज, ये सब बातें जो आप बोलते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा आपसे एग्जाम में ये पूछ लेंगे। कुलाम सबको पता है, वो जानते हैं कि आजकल स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा कहते हैं ना कि अपने फ्यूचर को लेके बहुत ज्यादा वो सीरियस है, गंभीर है, तो इसलिए आपको ये समझना है। अच्छा, इसमें और क्या क्वेश्चन बन सकता है दोस्त, बता जाओ फटाफट, और क्या बन सकता है बताओ भाई, मैं कमेंट का इंतजार कर रहा हूँ, फटाफट बताओ जैसे। बहुत सही, बहुत बढ़िया। इसमें आपका जो बनेगा और क्या बन सकता है भाई आपको बताओ भाई, आपका हो गया Q equal to N A I T हो गया, आपका स्केलर क्वांटिटी होता है, अदिश राशि होती है। अच्छा, अदिश राशि क्या होती है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, डोंट वरी। फिर आपका कुलाम हो गया, एम्पियर सेकंड हो गया, और आपका एम एच हो गया। अच्छा, और क्या बन सकता है आपका यहाँ से, अच्छा एक और बन सकता है आपका, अभी आपने देखा ना V इक्वल टू क्या होता है, W अपॉन में Q होता है, तो यहां से Q क्या आएगा दोस्त, Q आपका आ जाएगा बताओ भाई, W अपॉन में वी आ जाएगा। तो हो सकता है आपको यहाँ से पूछ लें, क्या पूछ लें भाई, जूल पर वोल्ट किसका मात्रक है, जूल पर वोल्ट किसका मात्रक है। तो ऐसे आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। अब ये मैं आपको लिखाते बैठूं कि आवेश आपका एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल है जिसके कारण आपका करंट फ्लो होता है, नहीं नहीं, स्मार्टली वर्क करना है, जो एग्जाम पूछने वाला है आपको ऐसे ही बढ़िया लिख लेना है ढंग से, ठीक है। बाकी मैं आपको प्रॉपर डेफिनेशन लिखवा दूंगा, ऐसा कुछ नहीं है, आपको परिभाषा एकदम अच्छे से लिखाई जाएंगी, नोट्स प्रॉपर बनाए जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि नहीं बनाए जाएंगे। ताकि होना चाहिए ना कि भाई आवेश क्या होता है, फिर उसका पूरा डेफिनेशन, उसकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, मतलब उसके कौन कौन से गुण होते हैं, उसकी विशेषताएं क्या हैं, ठीक है। तो यहाँ तो किसी को दिक्कत, कोई समस्या, कोई तकलीफ, कहीं कोई दिक्कत बताओ भाई, यहाँ तक बताओ पहले आप लोग। अब मुद्दा ये आता है कि जो ये अदिश राशि है इसका सेंस क्या है सर, ये बता दीजिए आप। देखो होता क्या है कि आपने पढ़ा होगा स्केलर क्वांटिटी, ऑब्वियस बात है कि आपका वेक्टर और आपने स्केलर पढ़ा होगा, आपका वेक्टर और आपका जो स्केलर होता है उसमें फर्क क्या होता है आपने ये बहुत अच्छे से समझा होगा। वेक्टर क्या होता है, आपका मैग्नीट्यूड, और उसमें क्या होगा आपका डायरेक्शन होगा, यानी कि आयाम और दिशा दोनों होगी। आपके स्केलर में क्या होगा, अदिश राशि में, जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होगा आपका मैग्नीट्यूड होगा, लेकिन आपका जो डायरेक्शन है, दिशा है, वो नहीं रहेगी, आपका मैग्नीट्यूड यानी कि आपका आयाम रहेगा, ये याद रखिएगा। अब मुद्दा ये आता है कि सर ये तो पता है मेरे को, लेकिन इसका सेंस क्या है। चलो मैं एग्जांपल देता हूं आपको अच्छा सा प्यारा सा, काफी फेमस एग्जांपल ये है आपका, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। हुआ क्या, मान लीजिए आपका एक ये ब्लॉक है, एक लकड़ी गुटका आपका है, जुमा केसरी नहीं, ब्लॉक आपका वैसा लकड़ी का गुटका नहीं होता आपका, जैसे चौको टाइप में, या लोहे का ले लो आप, सबसे बेस्ट ये रहेगा। जब इस पे आप फोर्स अप्लाई करेंगे तो यहां से आपका पांच न्यूटन, यहां से आपका चार न्यूटन, यहां से आपका छह न्यूटन। आपने ऐसे एग्जांपल ले लिया है। ये कैसे आया है मुद्दा वो नहीं है कि सर ये पांच कैसे आ गया, चार कैसे आ गया, छह कैसे आ गया, ये मुद्दा नहीं है। मुद्दा ये है कि भाई जब मैं डायरेक्शन को चेंज कर रहा हूं, अगर आप देख पा रहे हो यहां पर, जब भी मैं दिशा को चेंज कर रहा हूं, जैसे मैंने दिशा को चेंज किया, आपका जो मैग्नीट्यूड है, आपका जो आयाम है, आयाम समझते हैं आप, मैग्नीट्यूड यानी पांच जो वर्ड है, जो आपका ये पांच संख्या है, इसको बोलते हैं आयाम, एम्पलीट्यूड। जैसे ही मैंने दिशा को चेंज किया, जैसे ही मैंने दिशा को बदला, आपका जस्ट वेट फॉर सेकेंड, तो क्या देखा आपने, जैसे ही मैंने दिशा को चेंज किया, आपका जो आयाम है उसमें फर्क आना चालू हो गया। यानी कि आपने ये देखा कि दिशा यानी आपका जो डायरेक्शन है उस पे आपका मैग्नीट्यूड डिपेंड कर रहा है, निर्भर कर रहा है।
बात समझ में आई नहीं दोस्त मेरे? यानी कि आपने ये बोला कि जब आपका डायरेक्शन है और मैग्नीट्यूड है, इसका मतलब ये नहीं कि ऐसे ही बोल दिया आपने, उसका मतलब है कि जैसे ही आप डायरेक्शन को चेंज करेंगे, जैसे ही आप दिशा को चेंज करेंगे, आपका जो मैग्नीट्यूड है, जो आयाम है, वो परिवर्तित होगा। देखो यहाँ पे हो रहा है ना, तो इसलिए आपका जो फोर्स होता है, आप जो बोलते हैं बल, वो कैसा होता है आपका? आपका वो होता है वेक्टर। बताओ भाई हाँ या ना? क्या ये बात क्लियर है कि सदिश राशि क्या होती है, अदिश राशि क्या होती है, समझ में आया? तभी आपने पढ़ा होगा ना डिस्प्लेसमेंट, विस्थापन। कहते नहीं कि भाई जब जहाँ से आप गए वापस वहीं पे आ गए तो आपका विस्थापन क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, जीरो होता है, क्योंकि वो डायरेक्शन पर डिपेंड करता है। लेकिन डिस्टेंस होगा तो वो डिपेंड नहीं करेगा। तभी आपके जो बाइक में लगा होता है ना, वो स्पीडोमीटर बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं, स्पीडोमीटर बोलते हैं उसको, वेलोसिटी मीटर नहीं बोलते हैं, क्योंकि वेलोसिटी जो होती है आपकी, जो वेग होता है वो विस्थापन पे निर्भर करता है। बात समझ नहीं आया? तो मुद्दा क्यों उठाइए आपका? क्योंकि आपका चार्ज जो है वो स्केलर है। अब वो कैसे है वो समझो आप। मान लो मैंने बोला कि भाई पांच कूलम आपका यहां पे है, अब इसको उठा के मैं रख दूं कहीं और, तो क्या ये पांच से आपका दस हो जाएगा क्या? ये पांच का पांच ही रहेगा ना मेरे दोस्त, तो क्या होगा आपका भाई, ये पांच कूलम ही रहेगा। ये बात समझ में आएगी नहीं है मेरे दोस्त? तो इसलिए आपका क्या होता है, आपका चार्ज, आपका चार्ज जो होता है वो आपका होता है स्केलर क्वांटिटी, अदिश राशि। कूलाम आपने देख ही लिया, एम एच आपने देख ही लिया, V equal W by Q आपने देख ही लिया, दिस वन। अब कुछ इसमें और बातें आती हैं। आप बोलते हैं कि आवेश के संरक्षण का नियम, आपके चार्ज जो होते हैं वो कंजर्व होते हैं। क्या होते हैं भाई आपके चार्ज आर कंजर्व्ड। क्या होते हैं दोस्त आपके, ये कंजर्व्ड होते हैं, यानी कि आवेश संरक्षित होते हैं। क्या होते हैं भाई आपके संरक्षित। अच्छा एक चीज और है, मान लीजिए कभी गलती से हिंदी मैंने कुछ मात्राएं गड़बड़ कर दी तो आपको मजे नहीं लेना है, ठीक है, कि आप मेरे मजे ले रहे हैं। मैं खुद हिंदी मीडियम का छात्र रहा हूँ, बारह तक मैंने हिंदी मीडियम पढ़ा है, लेकिन दिक्कत यह कि आठ दस साल से टेक्निकल पढ़ाते पढ़ाते वही चीजें हैं, ऑफिस बात है मैं थोड़ा ज़्यादा छूट सी गई है, तो इसलिए आप इसको मत लीजिए, समझिएगा इस चीज को। हाँ, आपके चार्ज कंजर्व होते हैं, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, चार्ज को ना तो हम क्रिएट कर सकते हैं, ना ही हम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ना ही तो उसको हम उत्पन्न कर सकते हैं, ना ही उसको हम नष्ट कर सकते हैं। बस ये एक से दूसरे में ट्रांसफर होता है, मतलब कि एक दूसरे से जाएगा दूसरे में स्थानांतरित हो जाता है, ठीक है। अच्छा, और बात करें अगर आपका चार्ज के बारे में, तो चार्ज आपका जो होता है वो क्या होता है आपका, आपने फॉर्मूला देखा ना, Q इक्वल टू आपका एन ई होता है। तो कई बार आपसे पूछ लिया जाता है कि मान लो मुझे वन एम्पियर की करंट फ्लो करानी है, कितनी, वन एम्पियर की मुझे अगर करंट फ्लो करानी है तो how many electron are required, how many electron are required, यानी कि कितने आपको इलेक्ट्रॉन चाहिए, कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो अब ज़ाहिर सी बात है कि अगर ये वन एम्पियर बोल रहा है मेरे दोस्त तो वन एम्पियर, समझे आप? आपको ये पता है कि आई जो होता है वो क्या होता है? Q अपॉन में T होता है दोस्त। अब जो ये I equal to Q by T होता है, मैं बार बार जानते क्यों बोल रहा हूँ? ताकि आपको ये फॉर्मूला याद हो जाए। और ये आपसे पूछ जाएँगे एग्ज़ाम में, coulomb per second, coulomb per second, coulomb per second, ठीक है? I equal to क्या हो गया? Q बाई टी हो गया दोस्त। अगर मुझे I को वन बनाना है, अगर मुझे I को वन बनाना है तो ये वन कब बनेगा दोस्त आपका? जब आपका Q one हो जाएगा और T भी वन हो जाएगा, यानी कि एक कुलाम चार्ज आपका एक सेकंड में प्रवाहित होगा, तो उसको बोलेंगे वन एम्पियर। तो यहाँ से क्या देखा आपने कि भाई जो आपका आई क्यू और टी आपका क्या है, वन है, तो ये जो है आपका, इस वाले को यहाँ पकड़ो आप और इसको यहाँ लेके आओ, यहाँ लेके आओ, तो क्या देखा आपने, Q equal to N E और Q equal to आपका I T होता है। और यहाँ से जब आपने देखा तो I into T equal to क्या होगा आपका, एन ई हो जाएगा। यहाँ आपसे पूछा गया है एन की वैल्यू, भाई संख्या पूछी ना आपसे, कितना एक एम्पियर अगर फ्लो होगा तो कितने आपको इलेक्ट्रॉन चाहिए आपको, तो 1.6 टेन पावर आपका आ जाएगा माइनस में 19 हो जाएगा। तो यहाँ से एन आपका आ जाएगा 6.62 इंटू टेन की पावर आपका आ जाएगा 18 इलेक्ट्रॉन्स। ये आपका आंसर होता है। आपसे एग्जाम में यही पूछ लेते हैं कि भाई अगर मुझे एक एम्पियर करंट फ्लो करानी हो तो मुझे कितने इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होगी। तो यहाँ से आप देखिए आपका आई जो है ये वन हो गया, क्यों? क्योंकि आपको वन एम्पियर चाहिए ना दोस्त। और टी आपका क्या हो गया, ये भी आपका वन हो गया। अच्छा सर ये टी वन कैसे हो गया, ये टी जो आपका है ये वन कैसे हो गया भाई? अभी आपने यहाँ पे प्रूफ किया जो टी होता है ये आपका वन सेकेंड होता है, क्योंकि आपको अगर वन एम्पियर की धारा प्रवाहित करनी है, करंट फ्लो कराना है, तो ये वन होगा, ये वन होगा, आपका आ जाएगा वन। और यहाँ से आपका जो ई है इसकी वैल्यू क्या होती है, 1.6 टेन की पावर माइनस में 19 आपका हो जाएगा कुलाम। कोई दिक्कत उसे यहाँ तक? तो याद रखिएगा, इसको भूलेगा नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ बातें और करते हैं चार्ज के बारे में, ठीक है। अगर बात करूँ मैं आपका नेक्स्ट, तो जो चार्ज आपका होता है ये दो प्रकार का होता है। वैसे ही आपको पहले बताना चाहिए था, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, बात पहले बात बात की नहीं है, बात बात की है। अब पॉजिटिव जो होता है ये आपका हो जाता है प्रोटॉन, और जो नेगेटिव होता है ये आपका होता है इलेक्ट्रॉन। प्रोटॉन जो होता है ये आपका कहाँ होता है, न्यूक्लियस के अंदर, यानी नाभिक के अंदर रहेगा दोस्त आपका, ठीक है। यानी आप बोल देंगे इसको नाभिक के अंदर ये रहता है। किसके अंदर रहता है, नाभिक के अंदर। और इलेक्ट्रॉन कहाँ होता है भाई आपका, बाहर रहता है, नाभिक से बाहर रहता है। मुद्दा ये आता है कि भाई जो करंट आपकी प्रवाहित होती है वो किसके कारण होती है, प्रोटॉन के कारण या इलेक्ट्रॉन के कारण? बताओ भाई। जो आपकी धारा प्रवाहित होगी मेरे दोस्त वो किसके कारण होगी, प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन? बताएँ, I am waiting.
बिल्कुल सही कहा आपने भाई। देखो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, एक और आपका होता है न्यूट्रॉन, तीन चीजें होती हैं, ठीक है। क्या होता है भाई आपका? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन। हमने ये पढ़ा है कि जब आपका मान लो एन ए है, ये एन ए प्लस बनता है, और सी एल है, ये आपका सी एल माइनस होता है। ये एन ए प्लस कब होता है? जब इलेक्ट्रॉन ये दे देता है, इलेक्ट्रॉन देता है, कैसे बोल देंगे? इलेक्ट्रॉन डोनर। और यहां पे क्या होगा आपका? इलेक्ट्रॉन लेता है, ठीक है, यानी कि आपका इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर बोल देंगे आप। वो दाता है, वो ग्राही है। यहां तो बात ये है। मुद्दा ये आता है कि जब कोई देगा इलेक्ट्रॉन तो उस पर पॉजिटिव, और जब कोई लेगा तो उस पर नेगेटिव आता क्यों है? जैसे दे दिया तो ये पॉजिटिव कैसे आ गया और ये नेगेटिव कैसे आ गया, ये हमको सीखना है। है छोटी बात लेकिन गहरी बात है, समझिएगा इसको, ठीक है। छोटी बात है लेकिन बात गहरी है। कैसे, आइए समझते हैं। जब मैं Na को लेता हूं तो Na में आप ये बताओ कितने प्रोटॉन है, बताओ भाई प्रोटॉन कितने हैं आपके? हैं ग्यारह। इलेक्ट्रॉन कितने हैं दोस्त? ये भी आपके क्या है? ग्यारह है। कारण ये है कि इसमें एग्जाम में क्वेश्चन अच्छे अच्छे बन जाते हैं। न्यूट्रॉन कितने हैं दोस्त बताओ भाई, ये आपके कितने होंगे भाई? आपको बताएंगे बारह। ये कैसे निकाला आपने? आपको एक चीज पता होगी, आपने पढ़ा होगा कि जो आपका एटॉमिक नंबर इसको बोलते हैं आप, परमाणु क्रमांक, एटॉमिक नंबर जिसको आप बोल देते हैं परमाणु क्रमांक, ये किसके बराबर होता है? आप बोलेंगे प्रोटॉन के बराबर होता है। और एटॉमिक मास किसके बराबर होता है दोस्त आपका? एटॉमिक मास जिसको बोलते हैं परमाणु भार, ये किसके बराबर होता है दोस्त आपका? ये होता है आपका न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन के बराबर। और आपको ये बहुत अच्छे से पता है कि जो सोडियम होता है, सोडियम में आपका तेईस होता है एटॉमिक मास होता है। कितना होता है भैया आपका? तेईस एटॉमिक मास होता है। तो तेईस में आप खुद सोचो कि तेईस में से आपका जो है, अगर मैं आपसे बोलूं कि जो आपका न्यूट्रॉन है मुझे वो निकालना है, और आपका जो प्रोटॉन है मेरे दोस्त, जो आपका प्रोटॉन है वो आपका कितना है बताओ भाई? आपका वो है ग्यारह। तो एन कितना आ गया यहां से आपका? आ जाएगा बारह। तो यहां से आपका एन मिल गया। तो ये कहानी आपकी है। ये सभी पूछे आते हैं मेरे दोस्त, मैं कहता हूं कि ये सभी पूछे आते हैं, आपको बड़ा काम आने वाला है ये। और सो मत यार, ठीक है, अभी से हाल है।
सोना नहीं है, ठीक है। ये सभी पूछे जाएंगे एग्जाम में, क्योंकि साइंस में आ जाएगा ये। आपका जो जनरल साइंस आप पढ़ते हैं ना, समान विज्ञान दो पढ़ते हैं आप, आपके पार्ट ए में जो आपका टॉपिक है बेसिक इलेक्ट्रिसिटी आपने पढ़ा होगा, तो वहां पे आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग है ना, इंजीनियरिंग ड्राइंग है आपका, फिजिक्स है, तो फिजिक्स में आपका वहां लीवर है, मशीन्स है, यूनिट है आपका, ये सब है ना, तो वहां पे आपका बेसिक इलेक्ट्रिसिटी भी आता है। तो ये सभी आपके सिलेबस में है और ये सभी क्वेश्चन पूछे आते हैं, तो इन सबको याद रखिएगा, भूलेगा नहीं गलती से भी, ठीक है। तो प्रोटॉन हो गया, इलेक्ट्रॉन हो गया, न्यूट्रॉन हो गया। मुद्दा क्या चल रहा है? मुद्दा ये चल रहा है कि सर पॉजिटिव और नेगेटिव होता है। पॉजिटिव जो होता है वो प्रोटॉन बोल देते हैं हम, और नेगेटिव मतलब इलेक्ट्रॉन बोल देते हैं हम। और जब हम Na को Na plus करते हैं तो इलेक्ट्रॉन देता है। अच्छा, देता क्यों है उसका भी कारण है, और Cl लेता क्यों है उसका भी कारण है, देता क्यों है लेता क्यों है उसका भी कारण है। वाजपेयी साहब बहुत बढ़िया, क्या बात है, एक नंबर यार, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो क्या देखा आपने कि सोडियम में ये हो गया कहानी। अब आगे आते हैं, अगर मैं आपसे ये कहूं कि भाई सोडियम जो आपका है उसमें अभी आपने देखा कि भाई Na अगर है तो उसमें आपके 11 इलेक्ट्रॉन हैं और 11 प्रोटॉन हैं, लेकिन जैसे ही मैं Na प्लस करूंगा तो कहानी क्या बदल जाएगी बताओ? आपके 10 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे और आपके 11 प्रोटॉन हो जाएंगे। बोलो भाई हाँ है ना, 10 इलेक्ट्रॉन 11 प्रोटॉन। अब मुझे ये पता है कि जो इलेक्ट्रॉन होता है वो होता है माइनस का 10 हो जाएगा और प्लस का 11 हो जाएगा। बताओ भाई फाइनली क्या आएगा? पॉजिटिव। सो इसलिए आपका जो Na होता है वो पॉजिटिव हो जाता है मेरे दोस्त, ये रहा। समझ में आया दोस्त? उसी प्रकार से अगर मैं Cl की बात कर दूं तो Cl में अगर मैं बात करूं तो आपका यहां पर 17 इलेक्ट्रॉन होंगे और 17 आपके प्रोटॉन होंगे। यानी कि जैसे ही मैं Cl माइनस करूंगा तो कहानी क्या बदल जाएगी? कहानी हो जाएगी आपकी कि यहां पे 18 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे लेकिन आपके 17 प्रोटॉन ही रहेंगे। सो कहने का सेंस हुआ यहां पे क्या कि भाई माइनस का 18 हो गया प्लस का 17 हो गया, यानी क्या आ गया आपके यहां से माइनस आ गया। और जैसे ही ये माइनस आया मेरे दोस्त, आपने कहा अरे ये तो बात सही है, ये माइनस आपका हो गया और ये आपका माइनस यहाँ पे है, सॉरी ये माइनस नहीं आपका है, सी एल माइनस ये रहा आपका। तो यहां से आपने ये समझा कि भाई प्रोटॉन कभी भी मूवमेंट नहीं करेगा। मैं फिर से बता दूं, क्योंकि प्रोटॉन आपके नाभिक के अंदर होता है, न्यूक्लियस के अंदर होता है, वो हमेशा अंदर ही रहेगा। उसको निकालने के लिए आपको बहुत ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट है। तो आपका इलेक्ट्रॉन बाहर मूव करता रहता है, वही निकलता है। Electron it is just like आपके घरों में ऐसा होता नहीं कि जैसे मैं इलेक्ट्रॉन था अपने घर में, दिन भर अपना जो भी काम था भाई हाथ तू अकेला भाई, कपड़ा लिया तो है नहीं, तो वैसे ही आप भी होंगे या आप नहीं होंगे, होता है बहुत समझदार होंगे अपने टाइम पे। तो कहानी वो है। तो इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट से ऐसा होता है।
जानते हैं बच्चे कहाँ फंसते हैं? बच्चे वहाँ फंस जाते हैं, वहाँ फंस जाते हैं जब बोलते हैं कि आपका कोई भी चीज न्यूट्रल कब होती है, उदासीन कब होती है, यानी कोई भी एलिमेंट आपका उदासीन कब होता है, तो उसकी जो कंडीशन होती है फॉर न्यूट्रलिटी, फॉर न्यूट्रल, या बोल देंगे उदासीन के लिए, किसी भी एलिमेंट को उदासीन होने के लिए कंडीशन क्या है, number of electron is equal to number of proton. अगर ये रहेगा तो आप बोलेंगे कि सर आपका वो एलिमेंट कैसा है दोस्त, वो आपका उदासीन है। यहाँ तो बात समझ में आई दोस्त, number of electron equal to number of proton, तो आपका वो एलिमेंट जो आपका तत्व है वो आपका क्या है, उदासीन है। अब एक क्वेरी ये आती है कि भाई Na आपका जो है वो इलेक्ट्रॉन क्यों देगा और Cl क्यों लेगा? तो कारण ये है, मैं फिर से बोल रहा हूं कि ये चीजें जो आपकी हैं ये लिंक करती हैं और ये आपको कहीं ना कहीं एग्जाम मिल जाती हैं। ये बहुत बेसिक साइंस है, ऐसा नहीं कि आपको ये आ, नहीं मिलेगा, आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा। अब देखिए सोडियम देता क्यों है, अब क्लोरीन लेता क्यों है, उसका कारण ये है, बस थोड़ी और बातें और हैं, फिर इसके बाद आपका इसको हम वाइंड अप करेंगे। देखिए होता क्या है कि सोडियम क्यों देता है और क्लोरीन क्यों लेता है, उसका रीजन है। मान लो मतलब आपने सोडियम बोला, मैंने बोला आपका क्या, आपका सोडियम हो गया, फिर आपका हो गया मैग्नीशियम, फिर आपका हो गया एल्युमिनियम, फिर आपका हो गया सिलिकॉन, फिर क्या होगा बताओ भाई आपका, फिर आपका आ जाएगा क्या, सिलिकॉन बाद क्या होगा भाई, फास्फोरस, फिर क्या आएगा आपका सल्फर, फिर क्या होता भाई आपका क्लोरीन, फिर क्या आएगा आर्गन, क्या होगा भाई आपका यहाँ से आर्गन हो जाएगा, फिर क्या होगा यहाँ पोटेशियम, फिर आपका हो जाएगा कैल्शियम। तो जो सोडियम होता है ये होता है इलेवन, यानी आप बोलेंगे दो आठ एक बोलेंगे दोस्त। मैग्नीशियम क्या होता है भाई आपका ट्वेल्व, ये क्या होता है भाई दो आठ दो होता है। एल्यूमिनियम कितना होता है भाई आपका थर्टीन होता है, क्या बोलेंगे आप दो आठ तीन बोल देंगे आप। सिलिकॉन कितना होता है भाई आपका फोर्टीन होता है, क्या बोलेंगे आप इसको टू एट फोर बोल देंगे आप। फास्फोरस फिफ्टीन, क्या बोलेंगे दो आठ पांच बोल देते हैं। फिर आपका आता है सल्फर, ये होता है सोलह, आप बोलेंगे दो आठ छह। फिर आपका आता है आर्गन, ओहो यहाँ पे एक चीज मिस हो गई है chlorine, thank you so much, आपने याद लाया मुझे, और मैं भी मिस कर गया था। क्लोरीन यहाँ मिसिंग है तो क्लोरीन यहाँ पे लिख लीजिएगा आप लोग, क्लोरीन आपका होता है सेवनटीन, ये तो मेन जो था वो तो भूल ही गए हम लोग, हाँ दो आठ सात, यार रुकिए मैं इसको मिटाई देता हूँ, ज्यादा सही रहेगा।
तो थोड़ा सा जाइएगा हल्का सा, और लिखते हैं यहाँ पर। तो फास्फोरस हो गया आपका भाई, फिर आपका सल्फर आएगा सोलह, कितना हो जाएगा भाई आपका? दो आठ छह हो जाएगा। फिर क्या आएगा बताओ भाई, सल्फर बाद क्या आएगा बताओ यार, क्लोरीन कितना आएगा? सेवनटीन, ये कितना होगा? दो आठ सात हो जाएगा। क्लोरीन बाद क्या आएगा भाई आपका? आर्गन आ जाएगा। आर्गन कितना है भाई आपका? एटीन, क्या होगा भाई आपका? दो एट एट हो जाएगा। फिर क्या होता है भैया क्या आपका? पोटेशियम कितना होता है भाई आपका? नाइनटीन होता है। क्या बोलेंगे आप? दो आठ नौ बोल देंगे भाई, नौ बोल देंगे कुछ भी यार, हम्म? ऐसा थोड़ी होता है। दो आठ आठ एक होता है। एंड लास्ट में आपका आता है कैल्शियम, इसको बोलते हैं ट्वेंटी, दो एट एट टू। अब कहानी ये यहाँ पे है कि भाई देखो, हमने ये पढ़ा हुआ है कि किसी भी सेल में आपका ऑक्टेट अगर रहेगा आठ जिसको बोलते हैं तो वो स्टेबल है, यानी कि आपने पढ़ा होगा केमिस्ट्री में ये पूछा जाता है ज्यादातर आपका, तो यहाँ से केमिस्ट्री भी आपकी ऐड हो जाती है, ठीक है। तो ये सभी आपको फायदा करने वाला है, ये सभी चीजें आपकी फायदा करने वाली हैं, नुकसान कुछ नहीं करेगा, सब फायदा करेगा। सो के क्या होता है भाई? के सेल होता है आपका, एल सेल होता है, एम होता है आपका, एन होता है। इसका एक फॉर्मूला होता है ना आपका टू एन स्क्वायर, क्या होता है ये? कितने ज्यादा संख्या में इलेक्ट्रॉन होंगे किसी भी सेल में, तो ये सेल आपके जो होते हैं के L M N O P चलता जाता है, तो अभी के एल एम एन ही है। ये जो एन दिया हुआ है, ये जो एन की वैल्यू है ये आपकी वन है। यहाँ पे जो एन है मेरे दोस्त, ये आपका जो है यहाँ पे ये वन होगा, यहाँ पे टू होगा, यहाँ पे थ्री होगा, यहाँ पे फोर होगा। तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा मैक्सिमम कितना आएगा, यहाँ पे दो आएगा, यहाँ पे आठ आएगा, यहाँ पे आ जाएगा कितना अठारह, और यहाँ पे आ जाएगा कितना भैया आपका थर्टी टू आ जाएगा। तो ये आपने बोला कि के एल एम एन सेल आपके जो हैं, अच्छा जो के एल एम एन सेल आपने बोल दिए दोस्तों आपका यहाँ पर, तो कहानी क्या होगी यहाँ पे देखो, जब के एल एम एन तो आपका ये के हो गया, ये आपका एल हो गया, ये आपका एम हो गया, ठीक है। तो ये कहानी आपकी ऐसी है। और ये सभी आप, मैं फिर से बोल रहा हूँ, इसको नोट कर लेना, आपको केमिस्ट्री वेमिस्ट्री में बहुत पूछा जाता है इस क्वेश्चन आपके। आपको सर आप केमिस्ट्री पढ़ा रहे हो कि बेसिक लेटर पढ़ा रहे हो? एक्चुअली शुरुआत वहीं से होती है इनकी, ठीक है, ऐसा नहीं कि ये आपका नहीं होता है। और ये हम पढ़ क्यों रहे हैं, कारण क्या है, क्योंकि हमने अभी देखा कि जो चार्ज हमारा होता है वो पॉजिटिव होता है और नेगेटिव होता है। तो पॉजिटिव कैसे होता है, नेगेटिव कैसे होता है और इसका सेंस क्या है, वो हम समझ रहे हैं। बात समझ समझ रहे हैं? और अभी लास्ट में इसको हम समराइज करेंगे, इसका पूरा सारांश रहेगा कि हमने अभी क्या पढ़ा, ताकि आपको पूरा समझ में आ जाए। और यही तरीका होता है पढ़ने का कि जब भी आप कहीं से पढ़ रहे हो, कोई पढ़ रहे हो, जब भी आप उठने से पहले, जैसे आप उठ रहे हैं उससे पहले एक बार आप उसको रिवाइज कर लीजिए कि आपने पढ़ा क्या।
क्या होता है कि हम लोग पढ़ के फिर चले आते हैं घूमने, क्योंकि हमने पढ़ तो लिया ही है, चलो थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं, फिर आप रेस्ट करते करते रात हो जाती है, फिर सुबह हो जाती है, फिर नेक्स्ट डे आपका क्लास आ जाता है, तो आप जो पीछे वाला क्लास है वो आप भूल जाते हैं, आपको याद ही नहीं आता कि हमने पढ़ा क्या था। तो इसलिए जरूरी होता है कि आप इसको एक बार लास्ट में समरी के फॉर्म में कि हमने आज पढ़ा क्या वो समझ पाए हम लोग, ठीक है। तो चलिए आते हैं वापस यहाँ पर। तो यही हम यहाँ पे कहानी है पूरी, ये चल रही है आपकी, और ये सभी एग्जाम में आने वाला है, कोई भी चीज एग्जाम से बाहर नहीं जाएगी, गारंटी मेरी है, एक भी फालतू चीज मैं पढ़ाऊंगा नहीं आपको, और इसके लिए ही आप मुझे जानते हैं, ठीक है। आइए आते हैं वापस यहाँ पर। सो क्या देखा आपने कि भाई जो आपके सेल्स हैं, दो मतलब कि ये स्टेबल हो जाएगा, आठ मतलब ये स्टेबल हो जाएगा, अठारह मतलब ये स्टेबल हो जाएगा, थर्टी टू मतलब ये स्टेबल हो जाएगा। मतलब स्टेबल समझ रहे हैं आप, स्थायी, यानी कि आपकी लाइफ में स्टेबिलिटी आ गई है, स्थायित्व आ गया है, आप आराम से मौज कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ बढ़िया परफेक्ट चल रहा है। तो अब क्या देखा आपने, अगर आप देखो ध्यान से यहाँ पर, तो यहाँ पे कहानी ये है, ये टू है और ये थ्री है, ये सभी के सभी जो होंगे क्या होंगे, इन इलेक्ट्रॉन को दे देंगे, क्योंकि इसको देने से ही इनका फायदा है। ऊपर के तीन जो हैं सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, इनका फायदा क्यों है, क्योंकि इसको देते ही क्या हो जाएंगे आपके, ये ये हो जाएंगे स्टेबल, स्थायी हो जाएंगे, क्योंकि यही इनको डिस्टर्ब कर रहे हैं, स्टेबल नहीं होने दे रहे हैं, और इसलिए इनको आप बोल देते हैं मेटल्स। मेटल मतलब कि धातु जो आपके होते हैं, धातु में क्या होता है आपका, मेटल्स में क्या होता है, करंट फ्लो होता है इजिली, और करंट को फ्लो कराने के लिए, धारा को प्रवाहित करने के लिए आपका इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट होती है, वो भी कौन सा, फ्री इलेक्ट्रॉन, नहीं तो आपका धारा प्रवाहित होगा ही नहीं। तो इसलिए आप बोल देते हैं सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम क्या होते हैं आपके, धातु होते हैं, मेटल्स होते हैं। बात करें अगर मैं सिक्स की बात करूं, मैं सेवन की बात करूं, मैं एट की बात करूं, मैं ये तीनों कभी देंगे नहीं, हमेशा ये लेंगे, एक्सेप्टर होते हैं। क्यों? क्योंकि भाई देखो छह सात आपका जो है, पांच छह सात, ये पांच क्यों ले देंगे भाई, उसको तीन ही चाहिए, उनको बस तीन ही चाहिए स्टेबल होने के लिए। तो पांच छह सात ये सभी क्या होते हैं, ये सभी लेते हैं, तो इसको बोल देते हैं नॉन मेटल। क्या बोलते हैं, अधातु। इनको बोलते हैं नॉन मेटल और उनको बोल देते हैं मेटल। आपके एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है, ये होता है नॉन मेटल और आपका ये होता है आपका मेटल हो जाता है मेरे दोस्त। और ये जो पार्ट आपका होता है बीच में, इसको बोल देते हैं आप क्या, ये आपका जो हो जाता है इसको बोलते हैं मेटलॉइड। जो आपका सिलिकॉन है ये आपका हो जाता है मेटलॉइड, जिसको बोलते हैं बीच में आपका जो होता है ना धातु अधातु बीच में आपका। और आप जानते हैं कि आर्गन जो होता है, सॉरी मैंने यहाँ पे हल्का सा वो किया हुआ है, जस्ट वेट, जो आर्गन आपका होता है मेरे दोस्त वो होता है आपका नौ, इसको बोलते हैं इनर्ट बोल देते हैं, अक्रिय गैस बोल देते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको, इसको इसको बोल देते हैं अक्रिय गैस। तो ये आपका रहा पांच, ये आपका ऐसे रहा सीन, इसको बोल देते हैं आपका नॉन मेटल, इसको बोल देते हैं अधातु, नॉन मेटल या बोल देते हैं अधातु। ये आपको कहां फायदा करेगा, आपको नेक्स्ट आपका आता है, इसको बोलते हैं अक्रिय गैस, यानी कि इनर्ट बोल देते हैं आप इसको। इनर्ट मतलब आपका अक्रिय, किसी से कोई भी रिएक्शन नहीं करेगा, किसी से कोई भी रिएक्शन नहीं करेगा। और वन टू फिर आपका आ गया मेटल आपका। सो, अगर चार्ज पढ़ने बैठे तो बहुत कुछ है पढ़ने को, चार्ज नहीं भी तो हमें रखिए, अगर चार्ज ना होता तो कोई दिक्कत ना होती। इस चार्ज नहीं आपकी तबाही आपको जीवन में वो ला रखा है क्या, संघर्ष। ठीक है, तो आइए थोड़ा समराइज कर लेते हैं फटाफट कि हमने आज क्या पढ़ा, ताकि थोड़ा क्लैरिटी रहे। और अगेन देखिए मैंने क्या बोला आपको, चीजों को बहुत ही आराम से ले चलेंगे, नोट्स आपको प्रॉपर मिलेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं रहेगी। ठीक है, नोट्स में आपको प्रॉपर मिलेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। और नोट्स आपको ये जो है आप इसको लिख लिख के बनाइएगा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है, लिख लिख के बनाइएगा, नहीं तो क्या होगा कि आपका वो पीडीएफ में ही पड़ा रहेगा। बाकी जैसे ही आपका ये पूरा सब्जेक्ट खत्म होगा बेसिक इलेक्ट्रिकल, मैं आपको इसकी अलग से एक नोट्स दूंगा पूरा प्रॉपर, यानी कि इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज, वन लाइनर जो आपके होते हैं, जो आपके एग्जाम पूछे आते हैं, उस टाइप से मैं आपको बना के पूरा दे दूंगा, तो आप आराम से उसको कर पाएंगे। बाकी अभी बुक वगैरह की कोई जरूरत नहीं है, जितना मैं करा रहा हूँ उतना आप कर लोगे, उससे ज्यादा आपको रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी बिल्कुल भी। ठीक है, तो आइए फटाफट रिवाइज कर लेते हैं हमने क्या पढ़ा यहाँ पर। आइए फटाफट देख लेते हैं जल्दी से हमने क्या पढ़ा भाई कि पहले आपका आवेश, धारा, विभव शक्ति क्या होती है, चार्ज, करंट, वोल्टेज, पावर क्या होता है, फिर आपका रेजिस्टेंस, ये सब पढ़ने वाले हैं। हमारा ये सिलेबस पूरा है, इन पूरे सिलेबस को हम प्रॉपरली कवर करने वाले हैं इस बेसिक इलेक्ट्रिकल में। फिर हमने क्या देखा भाई कि क्यू आई एंड वी, आपका क्यू आई और वी यानी कि आपका चार्ज, आपका आवेश, आपका करंट, आपकी धारा और आपका वोल्टेज, आपका विभव, इनका काम क्या है आपके सर्किट में। तो आपने क्या देखा कि भाई जो वोल्टेज होता है वो चार्ज पे काम करता है, जब वो काम करेगा तो क्या होगा भाई आपका, आपका वो चार्ज मूव करेगा, जैसे ही मूव करेगा तो आपकी क्या बनेगी, धारा बन जाएगी। यानी कि ये सभी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्या देखा आपने, I equal to Q by T. फिर यहाँ पे आपने कुछ बातें देखी कि भाई रेट क्या होता है, कैसे उसको आप बोलते हैं, रेट का मतलब क्या होता है, टाइम से इसका क्या मतलब है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप नोट कर लेना। अगेन मैंने आपसे कहा <laughs> एकदम सही कहा उत्कर्ष वाजपेयी साहब आपने, चार्ज ना होता तो ब्रांच ना होती, ब्रांच ना होती तो वैकेंसी नहीं आती, और वैकेंसी नहीं आती तो हम ना होते, आप ना होते। Exactly exactly. फिर हम लोग कहाँ होते, जंगलों में होते, हलो करते रहते। तो साइंस हमको बहुत कुछ देता भी है तो बहुत कुछ लेता भी है, एकदम सही कहा आपने। तो आते हैं यहाँ पर milli second, micro second, nano second, pico second आपका हो गया। आगे बात करते हैं कि आपका भाई चार्ज के बारे में कि चार्ज पे क्वेश्चन कैसे बनते हैं। हमको पूरा 360 डिग्री अप्रोच पूरा करना है कि चार्ज में पहला क्या पूछेगा, फॉर्मूला क्या होता है, तो एन ई होता है, I T होता है, स्केलर क्वांटिटी होती है, अदिश राशि होती है, क्यों होती है, क्या होती है, हमने ये भी देखा अच्छे से। फिर कुलाम होता है आपका, एम्पियर सेकंड होता है। फिर उसका क्या देखा हमने कि भाई मिली एम्पियर आवर आपका एक यूनिट होती है जो एग्जाम में पूछी गई है आपके, मिली एम्पियर आवर।
ठीक है। फिर उसका क्या देखा हमने कि V equal to W by Q आपका होता है, तो Q equal to W upon में V हो जाएगा। जूल पर वोल्ट भी आपका क्या होता है, आपके चार्ज यानी आपके आवेश का मात्रक होता है। फिर हमने यहाँ पे देखा कि भाई जो बैटरी आपकी होती है मोबाइल की वो कैसे आपकी ऑपरेट करती है, और उसका एम ए एच ही क्यों नाम लिखा गया है, 5000, 6000, 7000 एम ए एच क्यों लिखा गया है, वो कारण यही आपका है क्योंकि वो चार्ज को स्टोर करता है। तभी आप बोल देते हैं डिस्चार्ज एंड आप बोल देते हैं चार्जर, चार्ज करने वाला, ठीक है। आगे बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट आपका कि भाई वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है, स्केलर क्या होती है, हमने इसको एक्सप्लेन किया। कारण क्या था, क्योंकि यहाँ पे आपने देखा कि चार्ज आपका अदिश राशि है, और देखा जाए तो इलेक्ट्रिकल में सभी अदिश राशि होती हैं, कुछ को छोड़ के, इलेक्ट्रिक फील्ड छोड़ के, मैग्नेटिक फील्ड छोड़ के, वैद्युत क्षेत्र और आपका चुंबकीय क्षेत्र को छोड़ के बाकी सभी क्या होते हैं, आपकी जितनी भी क्वांटिटी है सभी अदिश राशि हैं। आपका चार्ज हो गया, करंट हो गया, वोल्टेज हो गया, पावर हो गया, एनर्जी हो गया, ये सभी के सभी क्या होते हैं आपके स्केलर क्वांटिटी होती हैं। All these are scalar quantity. चलिए आगे बात करते हैं। फिर आपका नेक्स्ट वेक्टर हो गया, आपका स्केलर हो गया। फिर हमने बात की भाई चार्ज कंजर्व होते हैं, संरक्षित होते हैं, ये ना तो नष्ट होते हैं ना ही आप क्रिएट होते हैं, बस ये क्या होते हैं एक दूसरे में आपका बदलते रहते हैं। फिर आपका Q equal to N E होता है, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स, यानी कितने इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होगी आपको 1 एम्पियर धारा प्रवाहित करने के लिए। तो यहाँ से क्या देखा आपने कि भाई Q इक्वल टू आपका एन ई होगा, Q इक्वल टू आपका I T हो जाएगा, और यहाँ से हमने जब वैल्यू पुट की तो क्या मिला आपको 1.6 10 की पावर माइनस आपका होता है, कूलाम पर चार्ज होता है। याद रखिएगा, इसको भूलिएगा नहीं, इंपॉर्टेंट है ये। एंड आपका एन इक्वल टू क्या रहेगा यहाँ से, ये वैल्यू हो सकता है थोड़ा आपका आगे पीछे होगा, थोड़ा इसको आप देख लीजिएगा, मैं भी देख लूंगा, डोंट वरी अबाउट दैट. बाकी इतना ही आपका रहता है जहां तक मुझे याद है। आगे बात करते हैं कि Q आपका जो है वो पॉजिटिव होता है और नेगेटिव होता है, यानी धनात्मक होता है आपका, ऋणात्मक होता है। अरे वाह, थैंक यू सो मच उत्कर्ष भाई, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। मोटिवेशन आ जाता है देख के मुझे, तो बहुत अच्छी बात है। नहीं ये तो है, कहीं ना कहीं देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स में मजा आता है पढ़ने में। हाँ तो फटाफट देखते हैं आप इसकी। तो क्या देखा आपने, Q आपका पॉजिटिव होता है, नेगेटिव होता है, प्रोटॉन यानी आपका होता है न्यूक्लियस के अंदर, इलेक्ट्रॉन होता है न्यूक्लियस के बाहर, नाभि इसको आप बोल देते हैं। अब Na, Na प्लस क्यों हो जाता है, Cl, Cl माइनस क्यों होता है, हमने वो देखा कि भाई इलेक्ट्रॉन के जाने से और आने से ही, यहां हमने प्रोटॉन की बात बिल्कुल नहीं की कि प्रोटॉन लिया और दिया, प्रोटॉन लिया और दिया कभी हुआ ही नहीं, हमेशा इलेक्ट्रॉन ही आपका आया गया है, आया राम गया राम। तो इलेक्ट्रॉन के जाने से और आने से चीजें होती हैं। और यहाँ पे कुछ बातें हमने और देखी, एटॉमिक नंबर क्या होता है, याद रखिए कई बार पूछा गया है एग्जाम में और स्टूडेंट गलती कर देते हैं। कारण यह है कि हम एटॉमिक नंबर को हमेशा इलेक्ट्रॉन मानते हैं, जबकि ऐसा नहीं होता। इलेक्ट्रॉन हमेशा आपका नेगेटिव होता है, नॉट पॉजिटिव। और हमेशा देखिएगा कि इलेक्ट्रॉन को ही हम लेके, भाई इलेक्ट्रॉन को हम कैसे एटॉमिक नंबर डिसाइड कर सकते हैं, डाउट ये भी आपका आ सकता है कि सर इलेक्ट्रॉन को हम क्यों नहीं लिया हमने। आप खुद सोचो, जिसका भरोसा ही नहीं है, वो कभी आ रहा है कभी जा रहा है, क्या आप उससे रिश्ता बनाएंगे?
सिंपल सी बात है। अब जो आ रहा है जा रहा है तो रिश्ता कैसे बनेगा? नहीं बनेगा ना। तो सिंपल सी बात है, इसलिए आपने बोला कि भाई प्रोटॉन अच्छा इंसान है, तभी देखो आप गौर करने वाली बात है, एटॉमिक नंबर एटॉमिक मास में इलेक्ट्रॉन का नाम ही नहीं भाई साहब। इलेक्ट्रॉन तो करंट देता है आपको, एकदम सही बात है ना, इलेक्ट्रॉन करंट आपको देगा क्योंकि वो करंट देता ही है, बात सही है। तो क्या देखा आपने कि प्रोटॉन आपका ये हो गया, न्यूट्रॉन ये हो गया। आगे बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट आपका कि भाई Na प्लस क्यों हुआ, Cl माइनस क्यों हुआ और प्लस माइनस क्यों होता है, उसका रीजन क्या है, हमने ये भी देखा अच्छे से प्रॉपरली पूरा। एंड फिर हमने यहाँ पे कुछ एक टेबल बनाया हमने और बताया हमने कि भाई ऐसा क्यों होता है, कोई इलेक्ट्रॉन क्यों देता है, कोई इलेक्ट्रॉन क्यों लेता है, उसका कारण ये है, ठीक है। एंड आपका नेक्स्ट दिस वन। तो फिलहाल आज करते हैं बस इतना ही, बाकी जो भी है इसका पूरा समरी आपको देखो, तरीका ये रहेगा कि आपको क्या पढ़ाना है मुझे, मैं आपको पहले ही बता दूंगा स्टार्टिंग में ही। इससे फायदा जानते क्या होगा, इससे फायदा ये हो जाएगा कि जिस इंसान को वो आता होगा, सपोज दैट मान लीजिए जो बच्चा होगा इसको आता होगा ये, तो उसका टाइम बचेगा, वो सिर्फ पीडीएफ को डाउनलोड कर लेगा और पीडीएफ को फटाफट देख लेगा कि भाई सर ने इसमें क्या क्या बताया है, कुछ नया तो नहीं है, कुछ नया होगा तो क्या होगा, वो आराम से अपना क्या कहते हैं उसको नोट कर लेगा। और मान लो सपोज दैट कि जो पहली बार पढ़ रहा है उसको सब पढ़ना है, उसमें कोई दिक्कत है ही नहीं। और एक बात और, इस नंबर को आप सेव कर लीजिए, जितने हमारे स्टूडेंट हैं जो भी हमारे कोर्स में एनरोल्ड हैं, इस नंबर को सेव कर लीजिए। कब तक? जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हुआ तब तक, मतलब इस सीबीटी टू तक मान चलिए। कोई भी डाउट, कोई भी दिक्कत, कोई भी समस्या आपको आती है, आप मुझे Whatsapp पे मैसेज कीजिए कि सर मेरे को आपसे बात करनी है। मैं फिर से बोल रहा हूं, डाउट के रिगार्डिंग गलती से कट ऑफ जोन ये सब मत पूछिएगा, कि मैंने पहले ही बोला है मेरा काम पढ़ाना है, मैं उसमें एक्सपर्ट हूं और उसमें आपको पूरी हेल्प करूंगा मैं आपका, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और अगेन ये जो है गाइडेंस बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई मान लो आपको कुछ डाउट आ गया, कोई समस्या, कोई तकलीफ आपको आती है तो आप किससे पूछोगे। कोर्स आपने ले लिया, मैंने बोला चलो भाई अब तो कोर्स आपने ले लिया है, अब जो बच्चे मुझे ऐप में देख रहे हैं वो तो कोर्स में ले लिया है, अब टाटा बाय बाय हो गया खत्म। तो ये दिक्कत है। तो इसलिए मैंने आपसे कहा ना कि इंपॉर्टेंट ये है कि आप किसको ढूंढते बैठोगे, तो उसके लिए मैं बैठा हूं, इतना भरोसा है मुझे, क्योंकि भाई मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो मतलब कि मैं, आप मेरे भरोसे बैठे हो। अच्छा, कई स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर नॉन टेक को भी ऐड कर दीजिए। देखिए मेरे साथ दो बार हो चुका है ऐसा कि मैंने कुछ नए कोर्स स्टार्ट किए और उसमें फैकल्टी को मैंने हायर भी किया और फैकल्टी बीच में छोड़ के चली जाती हैं, उनको तो हम फिर ये तो है नहीं कि हम पकड़ सकते हैं। तो कहीं ना कहीं बच्चे भी सफर करते हैं, उनको भी हैरानी होती है, मुझे भी हैरानी होती है, फिर हमारे बीच में थोड़ा सा बच्चों के बीच में काफी निगेटिविटी आ जाती है। तो इसलिए मैं उन चीज से दूर रहता हूं। मैंने कसम खा लिया है, जितना मेरे बस में होगा, यानी जो मैं पढ़ा सकता हूं, जो मैं पढ़ा सकता हूं उसी का बैच लॉन्च होगा, उसी का कोर्स लॉन्च होगा, बाकी जो अदर रहेगा आपको अलग से देखना पड़ेगा। लास्ट में एक बात कर लेते हैं, मैंने आपसे कहा था ना कि जो आरआरबी जेई और एएलपी के लिए काफी परेशान, काफी कंफ्यूज बच्चे हैं। आरआरबी जेई का वीडियो कल आपका आया था, तो उसमें क्या हुआ कि आज तारीख कितनी, आठ तारीख है, मैं फिर बता दूं आपका।
तो जा सकते हैं आप लोग। बाकी जो JE वाले बच्चे हैं वो सुन लें आपका वीडियो ये जो है। तो आपका मैंने भी बैक टीम से मैंने बात की, जिन्होंने ऐप बनाया है, मैंने उनसे बात की, उन्होंने बोला कि सर एक काम ये कर सकते हैं कि एक नया कोर्स बनाते हैं, किस नाम से, RRB COMBO, RRB COMBO नाम से बनाते हैं, जिसमें आपका ALP का बैच और आपका जो JE का बैच है दोनों को मिक्स कर देंगे। मिक्स समझ रहे हैं आप, ALP का अलग से फोल्डर रहेगा और JE का अलग से फोल्डर रहेगा, आप दोनों को देख सकते हो, आप दोनों को देख सकेंगे। ये तो क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं कंफ्यूजन होती है, क्योंकि भाई ऑनलाइन क्लासेस हैं, हो सकता है कि भाई ऑफलाइन में समझना आसान होता है, ऑनलाइन में थोड़ा सा ये भी हो सकता है कि जो मैंने बोला हो आप समझ पाए कि नहीं समझ पाए। तो इसलिए एक कॉम्बो रहेगा, उसमें आपका ALP का बैच अलग शो होगा, JE का बैच अलग शो होगा, और दोनों कंटेंट आप एक्सेस कर सकते हैं, दोनों को आप देख सकते हैं। तो एक कॉम्बो नाम से प्लान चल रहा है, जल्दी ही आपको मिल जाएगा, तो आप आराम से उसमें एनरोल कर लीजिएगा। दोनों को मिक्स करके रखेंगे ताकि आपको भी तकलीफ ना हो, मुझे भी तकलीफ ना हो। And thank you so much for your support, for your guidance, for your love. आपने अगर मुझे चूज किया है अपने इस सफर के लिए, तो मैं इस दिल का, मैं इस जो भरोसा है, जो ये आपकी बिलीवनेस है, जो विश्वास है आपका, मैं उम्मीद करता हूं कि आपका ये उम्मीद, भरोसा मैं हमेशा बरकरार रखूं और उम्मीद करते हैं कि एक जर्नी अच्छी बनेगी। उम्मीद करता हूं आपको चीजें समझ में आई होंगी। अगर नहीं आया होगा कोई भी चीज समझ में तो आप मुझसे बिंदास पूछ सकते हैं, ठीक है। आराम से टाइम दीजिएगा, चीजों को समझिएगा, परखिएगा, आपको समझ में अच्छे से सब कुछ आएगा। Thank you so much guys, have a great day, bye bye, take care, ध्यान रखिए अपना, आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और कल हम इसके आगे कंटिन्यू करेंगे बहुत ही धमाकेदार तरीके से। अभी तो बस ये शुरुआत है, बहुत कुछ होगा आगे आगे, देखिए होता है क्या। चलिए, जय हिंद, जय भारत, ध्यान रखिए अपना, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।